इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं reliance industries के बारे में, जिसके ऊपर हमें आज के दिन काफ़ी सारे कमेंट देखने को मिले, क्योंकि आज पाँच सितंबर है और आज कंपनी की बीओडी की मीटिंग थी, जिसमें हमें बोनस शेयर को लेके अप्रूवल देखने को मिलने वाला था। तो इस वीडियो में वही डिस्कस करेंगे कि अप्रूवल हुआ कि नहीं हुआ और रिकॉर्ड डेट आपको बोनस की कितनी देखने को मिल रही है। तो सारी चीज़ें इन डिटेल में कवर करने वाले हैं। अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो आप बिल्कुल इस चैनल को भी सपोर्ट कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आज की बात करें तो मार्केट ऑलरेडी क्लोज हो चुका है और रिलायंस के शेयर प्राइस में आज के दिन हमें 1.26% की गिरावट भी देखने को मिल रही है और इसकी at the end of the trading day 2991 पे क्लोजिंग हमें देखने को मिल रही है, जो कि छः महीने में दोस्तों आपको थोड़ा सा करेक्शन दिखाया है कंपनी ने 0.31% का। ईयर टिल डेट जनवरी से अभी तक 15% के रिटर्न है और एक साल में कंपनी ने आपको 23.41% के रिटर्न बना के दिए। अगर आप पाँच साल की बात करेंगे तो 146% के मैक्सिमम जब से कंपनी मार्केट में आई तब से 5500% के रिटर्न बना के दे चुकी। तो रिटर्न तो अगर आप देखेंगे तो रिलायंस में आपको बिल्कुल सेफ एंड सिक्योर मिलते हैं, क्योंकि एक लार्जेस्ट जाइंट हमें इंडिया की देखने को मिलती है जिसका मार्केट कैप काफ़ी ज़्यादा है, 20 लाख करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप है कंपनी का। और कंपनी की आज के दिन दोस्तों एक बीओडी की मीटिंग थी जिसका आउटकम ऑलरेडी हमें आता हुआ देखने को मिल रहा है। तो पीडीएफ मैंने आपके सामने ओपन कर लिया है, जो कि देख सकते हैं आप, डेट आज की है पंद्रह पाँच सितंबर दो हज़ार चौबीस, जो कि आज का दिन है। तो आज के दिन दोस्तों जो अप्रूवल होना था वो ऑलरेडी हो चुका है और कंपनी ने बोनस को लेके अप्रूवल कर दिया, जो कि आप सभी को पता है रिलायंस पहले पांच बार बोनस ऑलरेडी दे चुकी है और फिर से एक बार देने जा रही। पहले बोनसेस काफ़ी अच्छे इशू हुए थे, बट इस बार जो रेशियो रखा गया है वो वन इस टू वन का रखा गया है, जो कि आप देख सकते हैं issue of bonus shares in the ratio of one is to one, example one one new fully paid up equity share of ten rupees each for every one existing paid up share. तो वन इस टू वन का रेशियो रखा गया, एक के बदले एक share. Increase in the authorised share capital of the company from fifteen thousand crore to five fifty thousand crore. तो देख सकते हैं आप पंद्रह हज़ार करोड़ से पचास हज़ार करोड़ आपको ऑथराइज शेयर कैपिटल इंक्रीज होता हुआ देखने को मिलेगा। और अगर रिकॉर्ड डेट की बात करी जाए तो फिलहाल हमें रिकॉर्ड डेट के ऊपर कोई भी अनाउंसमेंट देखने को नहीं मिल रही है। The record date will be intimated separately, तो एक अलग से रिकॉर्ड डेट निकाली जाएगी। जैसे ही रिकॉर्ड डेट, डेट आएगी मैं आपके लिए वीडियो एकदम टाइमली ले आऊँगा। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे आपको पर्टिकुलर्स देखने को मिलते हैं, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन इन डिटेल में अगर इस पीडीएफ को एनालाइज करें हम लोग तो whether bonus is out for free reserve created of the property और शेयर प्रीमियम अकाउंट। तो देख सकते हैं आप the bonus shares will be issued out of securities premium account received in cash और जनरल रिजर्व और retained earning available as at इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस। बोनस का रेशियो वन इस टू वन है। उसके बाद बात करें detail of share capital pre and post bonus issue, जो कि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको डिटेल देखने को मिलेंगी। प्री सिक्सटी सेवन हंड्रेड करोड़ के अप्रॉक्स थी, जो कि पोस्ट थर्टीन थाउजेंड फाइव three five three two crore आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद बात करी जाए तो ये सारी डिटेल्स आज के दिन दोस्तों कवर हुई हैं। बट शेयर प्राइस में at the end of the trading day आपको 1.26 परसेंट के करीबन की गिरावट देखने को मिल रही है। तो काफ़ी अच्छे बोनस की अनाउंसमेंट हो चुकी है। तो कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपके पास रिलायंस के शेयर्स हैं या फिर नहीं है। अगर बात करें दोस्तों तो कंपनी इससे पहले भी दोस्तों पाँच बार बोनस प्रोवाइड कर चुकी है, जो कि काफ़ी अच्छा खासा बोनस दिया था कंपनी ने। सबसे शुरुआत हुई थी थ्री टू फाइव के रेशियो में, जो कि 1980 में दिया था। उसके बाद सिक्स सिक्स इस टू टेन के रेशियो में बोनस स्प्लिट किया था जस्ट तीन साल बाद 1983 में। उसके बाद last three bonus issue in 1997, उसके बाद 2009 में, उसके बाद 2017 और have been in the ratio of one is to one. तो देख सकते हैं आप, इससे पहले भी कंपनी पांच बार बोनस दे चुकी। तो देखा जाए रिटर्न के मामले में कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त है दोस्तों। आपको सेफ एंड सिक्योर रिटर्न ये हर साल बना के देगी और रिलायंस और एच यू एल जैसी कंपनीज आपको अपने पोर्टफोलियो में बिल्कुल रखनी चाहिए। तो देख सकते हैं आप, और record date company will be intimated separately, जो कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ। जैसे रिकॉर्ड डेट इसकी आएगी वैसे ही आपको मैं वीडियो के थ्रू बता दूंगा। In a separate announcement the ministry of heavy industries announced on Wednesday 4 September that Reliance Industry has been granted approval to set up a battery manufacturing facility for up to 10 gigawatt under 3620 crore production linked incentive PLI scheme जो होती है फॉर एसीसी बैटरी स्टोरेज। तो देख सकते हैं आप, जो मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज है उनकी तरफ से भी अनाउंसमेंट हुई थी कि reliance industries को एक बैटरी मैन्युफैक्चरिंग सेटअप करने का भी अप्रूवल दोस्तों ऑलरेडी मिल चुका है। The this initiative is another step towards enhancing domestic manufacturing capacity, reducing import dependence and positioning India as a global leader in ACC battery manufacturing, the ministry said. तो देख सकते हैं आप, बोनस के साथ साथ कल के दिन बहुत ही अच्छी एक न्यूज़ थी जो कि कंपनी के पोर्टफोलियो में एक और नई चीज़ एड ऑन हो चुकी है, जो कि जिसका वैल्यूएशन 3600 करोड़ के अप्रॉक्स का, जिसमें 10 गीगावाट का दोस्तों company battery manufacturing facility stable करने वाली है। अगर कंपनी की दोस्तों आप फंडामेंटल्स की बात करेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त है। बीस लाख बीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का मार्केट कैप कंपनी का है ऑलरेडी, और इन फ्यूचर भी आपको काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ इन इस कंपनी में देखने को मिल सकती है। प्रोज ज़ीरो है। कॉन्स की बात करें तो stock is trading at 2.57 times its book value, और कंपनी का जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो काफ़ी लो में बीते तीन साल में देखने को मिलता है। 2000 अगर बात करी जाए कंपनी के दो हज़ार तेरह तेरह की, तब three lakh ninety five thousand crore की सेल्स थी, जो कि मार्च 24 एंड होते होते अगर आप देखेंगे तो eight lakh ninety nine thousand crore पे सेल्स आ चुकी। तो बहुत ही गजब का जंप हुआ है दोस्तों बीते ग्यारह बारह साल में। प्रॉफिट भी कंपनी को बीस हज़ार करोड़ के अप्रॉक्स थे 2013 में, वो अब फाइनेंशियल ईयर 24 एंड होते होते सेवेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ पे आ चुके हैं। तो देख सकते हैं आप, साल दर साल एक दो जगह भले ही प्रॉफिट कम रहे हो, बट आपको प्रॉफिट में एक प्रॉपर कंसिस्टेंसी देखने को मिलेगी और साल दर साल कंपनी के प्रॉफिट काफ़ी अच्छे भी ग्रोथ करते हुए देखने को मिलेंगे। सी जी आर दस साल में काफ़ी अच्छे हैं, बीस परसेंट बहुत ही अच्छे होते हैं जो कि रेगुलर रिटर्न्स माने जाते हैं। और अगर रिलायंस जैसी कंपनी आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो आपको बोनस के थ्रू भी काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलता रहता है। प्रॉफिट ग्रोथ तेरह परसेंट की और सेल्स ग्रोथ आपको एट परसेंट के अप्रॉक्स देखने को मिलती है। Reserve seven lakh eighty six thousand crore की और बोरोइंग्स भी आपको साढ़े चार लाख करोड़ की देखने को मिलती है। तो रिजर्व भी काफ़ी सारे हैं और बोरोइंग्स आपको उससे आधी देखने को मिलती है। तो ओवरऑल फंडामेंटल्स की बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है, जो कि कंपनी अपना 57 percent revenue oil to chemical segment से जनरेट करती है। तो आज की जो मेन वीडियो थी दोस्तों वो बोनस को लेके थी, जो कि अप्रूव हो चुका है। रिकॉर्ड डेट अभी आनी बाकी है, जैसे ही आएगी मैं आपको वीडियो के थ्रू बता दूंगा। तो आपका reliance industries के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।